हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल TASSY POINT। तो घपले के मास्टरमाइंड मुकेश सैनी को बुधवार को पुलिस रिमांड पर लिया जाएगा। अब तक 11 आरोपी हो चुके हैं गिरफ्तार। फॉरेस्ट गार्ड भर्ती घपले में मुकेश सैनी की रिमांड मंजूर हो गई है। फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा घपले के मास्टरमाइंड मुकेश सैनी को 24 घंटे का पुलिस कस्टडी रिमांड मंजूर हो गया है। पुलिस बुधवार को उसे रिमांड पर लेकर जाएगी। मामले में मुकेश सैनी सहित 11 आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। 16 फरवरी को हुई फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा में मामले में मंगलौर कोतवाली में मुकेश सैनी निवासी हरचंदपुर आदि के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ था। वह नारसन और रुड़की में ओजस कोचिंग सेंटर चलाता था। पुलिस जांच में सामने आया था कि मुकेश सैनी ने फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा में नकल कराने का ठेका लिया था। मुकेश सैनी को 21 फरवरी को गिरफ्तार किया था। एक अन्य आरोपी शहनवाज निवासी टोडा कल्याणपुर को 28 फरवरी को गिरफ्तार किया गया था। लोक सेवा आयोग के समीक्षा अधिकारी कुलदीप राठी को पौड़ी पुलिस ने रुड़की से गिरफ्तार किया था। इसके बाद 2 मार्च को पुलिस ने नकल प्रकरण में 8 आरोपियों को गिरफ्तार किया था। जांच में सामने आया था कि बीएसएम इंटर कॉलेज के परीक्षा केंद्र में कक्ष निरीक्षक के तौर पर तैनात रचित पुंडीर ने दोनों पालियों में पेपर की फोटो खींचकर बाहर भिजवाई थी। यह पेपर मास्टरमाइंड मुकेश सैनी को मिला। उसने global industry corporation factory Salempur के एक कमरे में कंट्रोल रूम बनाकर ब्लूटूथ के जरिए कई परीक्षार्थियों की नकल कराई। पुलिस पूछताछ में पता चला कि 4 लाख में 80 ब्लूटूथ खरीदे गए थे। मामले में जेल में बंद मुकेश सैनी को पीसीआर पर लेने के लिए पुलिस ने कोर्ट में प्रार्थना पत्र दिया था। आरोपी को 24 घंटे का रिमांड मंजूर हुआ है। पुलिस उसे उन जगहों पर ले जाएगी जहां से नकल कराई गई थी। साथ ही कुछ सामान भी बरामद कराने की कोशिश होगी। एसपी देहात एसके सिंह ने बताया कि आरोपी मुकेश सैनी का एक दिन का रिमांड मंजूर हो गया है। उत्तराखंड बेरोजगार संघ की अगुवाई प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में से पहुंचे बेरोजगारों ने मंगलवार को परेड ग्राउंड स्थित धरना स्थल पर रोष स्वरूप प्रदेश सरकार के खिलाफ हवन यज्ञ का आयोजन किया। इस दौरान बेरोजगारों ने अपनी मांगों को लेकर नारेबाजी भी की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सरकार की बुद्धि शुद्धि के लिए दून में हवन किया गया बेरोजगार संघ द्वारा। इस दौरान बेरोजगारों ने अपनी मांगों को लेकर नारेबाजी भी की। यज्ञ का आयोजन प्रदेश सरकार की बुद्धि शुद्धि के लिए किया गया। इस दौरान बेरोजगारों ने ईश्वर से कामना करते हुए कहा कि प्रदेश सरकार को सद्बुद्धि प्रदान हो।
ताकि वह बेरोजगारों की समस्या सुने, साथ ही इसे दूर करें। बड़ी संख्या में बेरोजगारों ने पंडित की मौजूदगी में हवन कुंड में मंत्रोच्चारण के साथ आहुतियां डाली। मौके पर उत्तराखंड बेरोजगार संघ के अध्यक्ष बॉबी पवार ने कहा कि हरिद्वार से पकड़े गए आठ लोगों ने इस बात की पुष्टि कर दी है कि पेपर आधे घंटे पहले ही लीक हो चुका था। इसके बाद भी यदि इस परीक्षा को रद्द नहीं किया जाता है तो सभी बेरोजगार सुबह बुधवार को नौ बजे से धरना स्थल पर अपना आमरण अनशन शुरू कर देंगे। उन्होंने कहा कि आमरण अनशन अब तक जारी रहेगा जब तक फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा को रद्द नहीं किया जाता। साथ ही इसे सौ दिन के भीतर दोबारा आयोजित किया जाना चाहिए। मौके पर अक्षय जोशी, पीसी पंत, नयन राणा आदि मौजूद रहे। तो अब देखते हैं पुलिस मुकेश को रिमांड पर ले जाकर क्या-क्या राज खुलवाती है, कौन से नए चेहरे इसमें उभर कर आएंगे और क्या-क्या नई चीज़ें इसमें उज्ज्वलित होंगी। तो इस विषय पर आप हमें अपनी राय भी दे सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।